Mhari Matti Mhare Log, mhari mati mhare log.
नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे इस खास कार्यक्रम में। इस कार्यक्रम में हम haryana के उन लोगों से बातचीत करते हैं जो कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप से रचनात्मक कामों से जुड़े हुए हैं। पिछले दिनों Haryana sarkar के प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने एक गीत लॉन्च किया, आरी गौरैया।
आरी गोरैया मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा मेरे गाँव आ। आरी गोरैया मेरे गाँव आ।
तो आज हम बात करेंगे इस गीत के लेखक bijenderdahiya जी से। तो प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक बार जान लेते हैं दहिया साहब के बारे में।
श्री bijenderdahiya लगभग 17 साल तक देश के कई प्रतिष्ठित समाचार पत्रों में पत्रकारिता कर चुके हैं। पत्रकारिता में इनके योगदान को देखकर Haryana sarkar द्वारा इनको श्रेष्ठ पत्रकारिता का पुरस्कार भी दिया जा चुका है। मूल रूप से महम के रहने वाले दहिया साहब कॉलेज और विश्वविद्यालय स्तर पर साहित्यिक रंगमंच विधाओं में अनेकों पुरस्कार सहित वाद विवाद प्रतियोगिता में अखिल भारतीय पुरस्कार हासिल कर चुके हैं। इनके अलावा चौबीसी गौरव व कई अन्य प्रतिष्ठित पुरस्कार इन्हें मिल चुके हैं। पत्रकारिता के साथ-साथ वे 20 से अधिक हिंदी नाटकों में अभिनय व निर्देशन कर चुके हैं। पेड़ बचाओ आंदोलन के लिए विश्व प्रसिद्ध घटना खेजड़ली बलिदान पर आधारित नाटक महाबलिदान के लेखन व निर्देशन के लिए इन्हें अखिल भारतीय जीव रक्षा सभा द्वारा जोधपुर में सम्मानित भी किया गया। शौकिया रूप से कवि लेखन करने वाले श्री bijenderdahiya वर्तमान में गुरु जम्भेश्वर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय हिसार में जनसंपर्क अधिकारी के पद पर कार्यरत हैं और आजकल इसी विश्वविद्यालय के धार्मिक अध्ययन संस्थान में शोधार्थी भी हैं। विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर पर्यावरण विभाग haryana और haryana राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा उनके लिखे कविता रूपी गीत आरी गोरैया को रिलीज किया गया है।
तो आज हमारे साथ हैं आरी गौरैया आ मेरे गांव आ, इस गीत के लेखक bijenderdahiya जी। सर, स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में। और दर्शकों को यह भी बता दें कि इस गीत को गाने वाली और दहिया साहब की बेटी sonal dahiya भी हमारे साथ हैं। स्वागत है आपका। हाँ सर, सबसे पहले ये शुरुआत करते हैं कि इस गीत की सोच, इस गीत को लिखने की प्रेरणा कहाँ से मिली आपको?
दरअसल मैं कोई स्थापित लेखक या कवि नहीं हूँ। मैंने अपने जीवन के जो बेहतरीन साल हैं वो पत्रकारिता में बिताए।
गाँव में, गलियों में, खेतों में घूमा। कहीं ना कहीं इस गीत की जो प्रेरणा है वो मुझे अपने फादर से मिली और उन्हें ही मैं ये गीत डेडिकेट करता हूँ। उनका जो जीवन था, खेत में जैसे वो जाते थे, बैलगाड़ी से जाते थे, उसके बाद में मेरी मेरी माँ जो है वो रोटी लेके आती थी। वो दिन भर खेत में हल चलाते थे बैलों के साथ, माँ फिर खेत में आती थी। उनके साथ वो जिस तरह का जीवन जीते थे, हम लोग खेत में उनके साथ रहते थे। शाम को उस बैलगाड़ी में बैठ के जब हम घर पे आते थे तो वो वो जो कहीं ना कहीं बहुत गहरे में मेरे भीतर वो चीज़ें थी। जो जो बड़ा होते चले गए, शिक्षा ने और प्रोफेशंस ने, वर्तमान दौर की मजबूरियों ने हमें उन चीज़ों से अलग कर दिया। कहीं पत्रकारिता रही, आजकल मैं फिर एक विश्वविद्यालय में, गुरु जम्भेश्वर विश्वविद्यालय में मैं आजकल जनसंपर्क अधिकारी के पद पे हूँ। तो उन चीज़ों ने कहीं ना कहीं अलग कर दिया। तो लेकिन फिर भी मेरा भीतर कहीं ना कहीं वही चीज़ रही, वही चीज़ें मुझे कनेक्ट करती। शाम जब ढलती, सुबह जब होती, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता कि मेरा गांव कहीं लौटे, मेरा घर कहीं लौटे, मेरी माँ चूल्हे पे जो रोटी बनाती थी वो कहीं ना कहीं लौट आए। और पिताजी के जाने के बाद वो हुक मेरे अंदर और ज़्यादा, कहीं ना कहीं और ज़्यादा पैदा हो गई। और मैं कैसे मतलब अपने फादर को याद करूं, वो कहीं ना कहीं वो चीज़ मेरे भीतर रही। और वो चिड़िया, गौरैया और वो चीज़ें जो मेरे अंदर थी, वो कहीं ना कहीं उन्होंने शब्दों की एक शेप ले ली और मैंने उसे लिख दिया।
ये बहुत समझने और सीखने की बात है उन लोगों के लिए जो कहीं ना कहीं लेखन से जुड़ना चाहते हैं या इस रचनात्मक काम से जुड़ना चाहते हैं कि आपके आसपास की छोटी-छोटी बातें, घटनाएं, जीवन किस रूप से एक अच्छे शब्दों के रूप में आ सकता है। कोई ज़रूरत नहीं है कि आप हमेशा इंस्पिरेशन के लिए कहीं दूर देखें, आपके आस पड़ोस में भी इंस्पिरेशन दिखती है। और इसी बात को ही बहुत अच्छे शब्दों में कहा है दहिया साहब ने, और तभी यह गीत इतने अच्छे रूप में सामने आया है।
अम्बुआ की डार पे कोयल की कुहू कुहू, अंगना में मोर नाचे चिड़िया की चू चू, बागों में पपीहा बोले मोरनी की पिहू हो, बाबा की बैलगाड़ी पीपल की छावला, आरी गोरैया आ मेरे गांव आ, फिर से कोई गीत गा मेरे गांव आ।
आपके इन शब्दों को अगर मैं देखूं, इन लाइंस को अगर मैं देखूं, तो आपने कहीं ना कहीं ज़िंदगी की अच्छाइयों से, जो ग्रामीण जीवन की अच्छाइयाँ हैं, आपने उसकी कामना की है गौरैया के आने से, है ना, कि आ रही गौरैया और फिर मेरे घर में ऐसा हो, फिर मेरे गांव में ऐसा हो ना, ये कुछ ऐसी लाइन है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उसमें वही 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 चीज़ें हैं कि हर व्यक्ति को गुड़ और धानी मिले, और उसमें वैसा ही है कि हम दंगल का ढोल बाजे कुश्ती के दावला, उसमें वैसा ही है कि कहीं ना कहीं रावण का दम्भ टूटे अंगद का पावला। तो जो कहीं ना कहीं गांव भी वैसा अब नहीं रहा है मलिक साहब, उस तरह का गांव अब नहीं रहा है।
गांव जो हमने गांव देखा और हमसे पहले जो हमारे बुजुर्गों ने गांव देखा और उससे भी पहले गांव कैसा रहा होगा जो वो हमें बताते थे, वो गांव बहुत ही सुंदर था। भाईचारा था, प्रेम था, शांति थी, छोटे छोटे घर थे लेकिन दिल बड़े थे। आज कहीं ना कहीं गांव भी उस तरह के नहीं हो गए हैं, बहुत ही प्रदूषण है, खेतों में बहुत पेस्टिसाइड की वजह से बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा एक वातावरण वहाँ पे नहीं रहा है। बैलों की घंटियाँ तो वो ट्रैक्टर, मैंने कहीं हमेशा कहता हूँ कि वो ट्रैक्टरों के जो जो घनघनाहट है उसमें बैलों की घंटियाँ कहीं ना कहीं खो गई है। अच्छी बात यह है कि कभी कभी आप आपके चैनल पे वो सब चीज़ें हमें दिखा देते हैं, तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं खो गई हैं। और अच्छी बात जो मैं कहना चाहूँगा, ये मैं आपको इसके लिए बधाई देना चाहूँगा क्योंकि ये निश्चित तौर पे आपका प्रयास था कि ये प्रदूषण जो पर्यावरण प्रदूषण जो बोर्ड है Haryana sarkar का, जो वन विभाग जो है, उन लोगों ने इसको लॉन्च किया। मैं हमेशा एक बात सोचता हूँ कि जो पर्यावरण प्रदूषण है उसकी समस्या का समाधान हमारे गांव की परंपरा है। जल संरक्षण है, उसकी समस्या का समाधान केवल हमारे गांव की परंपरा है। आप एक बार लौट के तो देखिए, आप एक बार वहां पे जाके तो देखिए, वहां पे आपको हर समस्या का समाधान मिलेगा। क्योंकि हमारे बुजुर्गों ने जो जीवन शैली, हमारे बुजुर्गों ने जो जीवन का तरीका हमें दिया, उस तरीके को अगर हम जीना सीख लें तो कहीं ना कहीं हम तमाम समस्याओं के समाधान को वहां पे तलाश सकते हैं। और वही एक मेरी प्रेरणा थी। मेरा इसका बड़ा मकसद यही है कि सवाल सिर्फ गौरैया का आना नहीं है, सवाल मैं समझता हूं कि आज एक औरत रोटी लेके नहीं जा सकती, मुझे भी पता है, मुझे भी ये पता है कि बैल नहीं चल रहा है, लेकिन उसी के माध्यम से मेरा ये है कि कहीं ना कहीं वो नैतिकता तो लौट आए, कहीं ना कहीं वो एक सबके लिए गुड़ और धानी तो असमानता तो ना हो, सबको रोटी मिले, सबको
कामना यही है कि वो जो अच्छा था, जो अच्छा समय था, वो किसी न किसी रूप में फिर से लौट आए।
फिर से लौट आए।
और आप गौरैया के बहाने से ये कह रहे हैं।
गौरैया के बहाने से मैं ये कहना चाहता हूँ कि कहीं ना कहीं समाज में जो एक जो अच्छापन है वो वापस लौट आए। और बहुत अच्छापन था आपके यहाँ पे, बहुत बढ़िया था। Haryana का कहीं ना कहीं अगर मैं कहता हूँ कि उस ग्राम्य जीवन को कहीं दुनिया में नहीं मिल सकता। दुनिया में मैं एक आपको कोई व्यक्ति मेरे साथ अगर इस बात के लिए बहस करना चाहे तो मैं खुले तौर पर यह कहता हूं कि जो हमारा ग्राम्य जीवन था, अगर दुनिया में उस बात की आप कहीं से मिसाल ला के दे दें, वो कहीं नहीं मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं मैं चाहता हूं कि वो लौट आए वो चीज़ें।
बड़ी सोचने की बात है कि जो अच्छाई थी हमारी वो कहीं खो गई है। एक लेखक ने इस बात को महसूस किया है, हो सकता है कहीं ना कहीं आप लोग भी ये महसूस करते होंगे कि हर ढंग से हमारा पर्यावरण कहीं ना कहीं प्रदूषित हुआ है। वो पर्यावरण सिर्फ आबो हवा की बात नहीं, वो हमारी सोच पे भी है। हमारी सोच पे, हमारे रहन सहन पे, हमारे रहने के ढंग पे वो पर्यावरण दिखता है। तो इस पे एक बड़ा बदलाव आया है। क्या कारण है कि हम कहते हैं सोसाइटी आगे बढ़ रही है, हम मानते हैं कि सोसाइटी मॉडर्न, मॉडर्न हो रही है, तो ऐसा कौन सा आधुनिकीकरण हो रहा है जिसके कारण से जो अच्छा था वो खराब हो रहा है? तभी जाके एक कवि मन ने उस बात को समझा है और एक गीत के माध्यम से और एक पक्षी को, और वो भी एक ऐसा पक्षी जो कहीं ना कहीं विलुप्त होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। आपके ये भी संज्ञान में है कि भाई ये पक्षी जो है गौरैया कम होता जा रहा है।
हाँ हाँ, कम होता जा रहा है, बहुत कम होता जा रहा है। पहले गौरैया जो है वो आपको हर गांव में दिखती थी, आपको हर जगह गौरैया दिखती थी। अब आपको गौरैया कहीं कहीं मिलेगी। लोग, हमारी जो नई पीढ़ी है, मैं वो कहता हूँ वो तो बता ही नहीं सकते कि ये गौरैया है, वो गौरैया को बता ही नहीं सकते। आपने टेलीविज़न पे दिखाया उसको, वो तब लोगों को पता चलता होगा कि ये गौरैया है। चिड़िया जैसा एक मतलब वो पक्षी होता है। तो जब नई पीढ़ी को पता ही नहीं कि ये गौरैया है, तो इसका मतलब गौरैया खत्म हो रही है। उसे बचाने के लिए उसके कारण बहुत सारे हैं, वो हम इस वक्त में मतलब क्यों खत्म हो रही है वो ये पर्यावरणविद के लोगों की अलग बात है, उस पर वो लोग उस पर काम करें। लेकिन जब तक हम अपनी परंपराओं में नहीं लौटेंगे तब तक हम गौरैया को नहीं ला सकते। और मैं गौरैया को लाने का मतलब ये कि गौरैया तो बचे और गौरैया के साथ साथ हमारे संस्कार भी बचें, हमारी नैतिकताएं भी बचें और कहीं ना कहीं हमारे ग्राम्य जीवन की जो मूल्य हैं वो फिर से स्थापित हों। कहीं ना कहीं ये मेरा एक दर्द है, मेरी एक टीस है।
जब पहली बार आपने गीत लिखा तो ये गीत सोच के लिखा था या कविता सोच के लिखी?
निश्चित तौर पे कविता सोच के लिखा था, गीत को तो आपने बनाया है। मेरा तो निश्चित तौर पे ये एक्चुअल में क्या था, सही मायने में अगर मैं कहूँ तो मैंने फिर आपको शुरुआत में भी ये कहा कि मैं कवि नहीं हूँ, मैं लेखक भी नहीं हूँ, मेरा कोई, मैं कोई स्थापित इस तरह का नाम नहीं हूँ। मैं कभी-कभी लिख देता हूँ, कभी-कभी लिख देता हूँ। और लिखने की प्रेरणा भी कौन है, लिखा भी मैंने आ, किसके लिए है, कहीं ना कहीं सोनल के लिए लिखा है। और वो मुझे लगा कि वो गा लेती है और मुझे मेरे लिखी हुई कविताओं को गाने में वो ज़्यादा कंफर्टेबल है और मुझे लगता है कि जो शब्द मैं देता हूँ उनको वो विशेष बना देती है। तो इसलिए मैंने जो है उनको मैं कभी-कभी लिख देता इसकी, इसके अनुसार, या इसका कोई कार्यक्रम होता उसके अनुसार मैं लिख देता। और ये गीत भी मुझे, ये गीत तो मैंने अपने आप लिखा और मैंने सोच के यही लिखा था कि मैं किसी तरह से गौरैया को लौटाऊं और किसी तरह से मैं संस्कारों को स्थापित करूं। सोनल को जब ये गीत मैंने कहा, मैं इसी को शेयर करता हूँ, मतलब यही मेरी क्रिटिक्स है, यही धुन वुन यही बनाती है, और जो भी मैं कुछ लिखता हूँ तो मैं उसको कहता हूँ बेटा मैंने ये लिखा है। आजकल थोड़ा, आजकल साहिल भी उस पर अपनी पूरी एक्सपर्ट टिप्पणी देता है, मेरा बेटा है, उसके भी मुझे सुझाव मिलते हैं। मैं अपने माँ और अपनी पत्नी को भी यहाँ पे जिक्र करना ज़रूर चाहूँगा, उनका भी काफ़ी योगदान रहता है, काफ़ी जो है वो इस मार हमें स्पॉट भी करती हैं और मुझे बताती भी हैं कि वो ये शब्द, क्योंकि वो हिंदी की अच्छी जानकार हैं। तो सोनल ने उसकी धुन बनाई और फिर वो आपने जो है उसमें म्यूज़िक और आपने उसमें वीडियो उसका शूट किया। मुझे नहीं पता ये कविता से कब गीत बन गया, मैंने तो इसे कविता लिखा था।
जी अच्छा, पहली बार जब आपने कविता लिखी थी, पहली लाइन कौन सी लिखी थी?
आरी गोरैया आरी गोरैया फिर से मेरे गांव आ।
और वो गौरैया, वो मैंने कहाँ लिखी थी? वो मैंने मेरे हिसार जो मेरी यूनिवर्सिटी है उसके आंगन में लिखी थी। लिखी नहीं थी, सोची थी। मुझे जब उस गौरैया को वहाँ फुदकते हुए देखा, वहाँ पे हम लोग उनको सुबह थोड़ा बहुत वो जैसे दाना वाना हम डाल देते हैं, वहाँ पे पक्षी आ जाते हैं, तो मुझे लगा कि इस गौरैया को मैं अपने गांव में ले जाऊं। बस वहाँ से चीज़ें फिर आगे बनती चली गई।
आज हमारे साथ sonal dahiya भी हैं। वैसे तो हमारे चैनल पर अलग-अलग रूप में आपने इनको देखा है और पहली बार शायद ये ऐसा शेयर हो रहा है कि इनके इस टैलेंट के पीछे जो सबसे बड़ी मेहनत है, जो सबसे बड़ी लगन है, जिसने एक सोचा कि मेरी बेटी ऐसा भी बन सकती है, उसके इनके पिता हैं दहिया साहब। और सबसे पहले तो हम आप इसको इस बात के लिए कॉम्प्लीमेंट करना चाहेंगे कि आपने जो मेहनत की है इस बच्ची पे, वो बच-, एक मेहनत सही में शेप लेके आज करोड़ों हरियाणवियों से जुड़ी हुई है और हरियाणवियों को एक अपनी बोली से, अपनी भाषा से, अपनी संस्कृति से गर्व से जोड़ने में सहयोग कर रही है। ये चैनल के लिए भी एक एसेट है इनका टैलेंट, और मु-, मुझे लगता है पूरे haryana के लिए भी एक एसेट है। तो सोनल, जब पहली बार तूने ये कविता सुनी उस दिन तुझे कैसी लगी थी?
पहली बार तो, अ, सर मैं कोई भी कविता अपने पापा की लिखी कोई भी लाइन सुनती हूँ तो मेरा फर्स्ट रिएक्शन वाह वाह ही होता है, क्योंकि कोई उसमें सेकंड थॉट नहीं होता कि ये अच्छी नहीं है। ये तो हमेशा से यही रहा है कि जब भी वो लिखते हैं तो मैं उनकी सबसे बड़ी मुरीद हूँ।
माय पापा is great है, वो फीलिंग होती है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सबसे बड़ी म-, मुरीद हूँ मैं। और मुझे, अ, ये भी चीज़ है कि जो मेरे लिए मेरे पापा लिख सकते हैं वो शायद मैं किसी और की कविता को उतना कॉन्फिडेंस से गा ही नहीं पाती जितना मैं अपने पापा की लिखी लाइंस को गा पाती हूँ। और याद से नहीं, जब मैं छः साल की थी तब मैं स्टेज पे जब पहली बार बोली थी तो भी वो पापा का ही लिखा स्पीच थी, और उसको जब मैंने बोला था तो फिर वो चीज़ें बढ़ती चली गई। फिर पापा ने मेरे ऊपर थोड़ा और मेहनत करना शुरू किया, फिर मैं थोड़ा और बड़े लेवल पे बोलना शुरू किया। तो जब मैंने पहली बार सुनी थी तो लगा था कि कुछ इसको अगर गुनगुनाया जाए तो बहुत सुंदर है। साहिल ने ढोलक दिया, वो बहुत अच्छा म्यूजिक दे देता है वो।
अच्छा, मतलब ये वाला ढोलक या टेबल वाला ढोलक?
टेबल वाला, टेबल वाला डोल, टेबल
बिल्कुल टेबल पे बैठा
ओके
वाला ढोलक।
था, भाई ने ढोलक बजाया और मैंने ऐसे ही, मुझे भी नहीं पता वो धुन कहाँ से आई।
हम्म।
जैसे ही धुन आई और साहिल ने उसको म्यूजिक दिया तो वो कुछ और ही बन गई।
ओके,
फिर सब लोगों को लगा कि वाह वाह ये तो गीत बन गया। <laughs> तो वो, अ, एक क्षण ऐसा था जब लगा कि हाँ अगर इसको म्यूजिकल किया जाए तो गाया जाए तो ये बहुत कुछ अलग बन के निकल के आ सकती है।
हम्म, एक बार तो पहले वो सुनाइए जब आपने इसको पहले कभी एक पोएम की तरह गुनगुनाया होगा किसी न किसी मंच पे, तो तब कैसा गुनगुनाया था वो हमें गुनगुना।
ये, अ, जिस दिन लिखी गई थी उसके शायद दस मिनट बाद इसकी धुन तैयार हो गई थी, या शायद, अ, जब हम इसको पढ़ रहे थे उसको मैंने गाया ही म्यूजिकल था, मुझे नहीं पता वो कहाँ से धुन आई थी।
ओके
पापा ने मुझे दिखाई वो और मैं उसको म्यूजिकल ही गा रही थी।
ओके,
वो धुन कहाँ से आई मुझे भी नहीं पता, मैंने उस पर कोई मेहनत नहीं किया कि मैं उसको तोड़ूं मरोड़ूं या ऐसे हो सकता है ऐसे हो सकता है, वो गाई ही म्यूजिकल गई थी।
तो एक बार जरा गुनगुना के सुन।
आरी गोरैया मेरे गाँव आ, आरी गोरैया मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा मेरे गाँव आ।
नदियों के पानी पे हंसों की डार हो, फागुन के रंग बरसे कोरड़ों की मार हो, पनघट पे आई गोरी लंबी कतार हो, सावन के बदरा बरसे कागज की नावला, आरी गोरैया मेरे गाँव।
बहुत खूब, बहुत खूब। इस गीत को Haryana sarkar के पर्यावरण से संबंधित जो विभाग है उसने एक समारोह में जो विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है उस पर ये लॉन्च किया। उस दिन आपको कैसा लगा जिस दिन ये डीवीडी के रूप में आपने देखा या लोगों के सामने ये स्क्रीन पर चला?
बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मैंने ये सोच के नहीं लिखा था उसे। मैंने सिर्फ ये था कि मैं उसे गीत को लिखूं, और मुझे इससे भी कोई नहीं था कि कोई Haryana sarkar या कोई पर्यावरण विभाग या कोई भी उसको उस तरीके से ये लॉन्च होगा, लोग उसे देखेंगे, लोग उसे सुनेंगे, या इतने बड़े लेवल पे Haryana sarkar के केंद्रीय मंत्री के हाथों से वो गीत लॉन्च होगा। और बड़ी बात यह है कि एक बहुत बड़े दिनेश रघुवंशी, रघुवंशी जैसे कवि जो है उस कार्यक्रम का संचालन कर रहे थे, उनकी भी टिप्पणी उस पर आई, बहुत सारे लोगों की टिप्पणी उस पर आई। तो मुझे निश्चित तौर पे बहुत अच्छा लगा, उसमें बहुत बढ़िया लगा। मैंने नहीं सोचा था कि ये मैं जो लिख रहा हूँ उसके ये मायने होंगे। एंड I think ये तो क्रेडिट जो है मैं निश्चित तौर पे आपको देना चाहूँगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अगर इसमें हम, हम लोगों ने तो लिखना था, लेकिन आपने उसको समझा, आपने उसको देखा, आपने उसको एक म्यूज़िकल फॉर्म में आप उसको लेके आए। हम लोग तो कंप्यूटर टेबल के ढोलक पे गुनगुनाया था ना हमने, तो आपने उसको एक हल्का सा म्यूज़िक दिया, उसके बाद फिर आपने जिस तरीके से वीडियो शूट उसमें किया, उसमें तो गोरैया उड़ती दिखती है, उसमें कागज़ की नाव चलती दिखती है, उसमें बैलगाड़ी दिखती है, पीपल की छांव दिखती है। तो वो देखने में भी अच्छा लगता है, सुनने में भी अच्छा लगता है। मेरे लिए इससे खुशी की और क्या बात हो सकती है कि वो चीज़ देखने में भी अच्छी लगे, सुनने में भी अच्छी लगे, और वो लोग कहें कि वो मैंने लिखा है। मेरे लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती।
सौंधी सी महक आए मटके के पानी में, चंदा भी अंगना आए नानी की कहानी में, सबका ही हक होए गुड़ और धानी में, दंगल का ढोल बाजे कुश्ती के दावला, आरी गोरैया आ मेरे गाँव आ, फिर से कोई गीत गा
जब इस पोएम को एक संगीत का रूप दिया गया, एक गीत का रूप दिया गया और पहली बार तुमने खुद सुना, तुम्हें खुद गुनगुनाते हुए, तुम्हें कैसा लगा था?
बहुत अच्छा लगा, आ, पर ये सोच के मैंने सुना कि मैं गायिका नहीं हूँ, मैं कविताएं बोलती हूँ, मैं एक ओरेटर हूँ और मैं रिसाइट करती हूँ कविताओं को, मैं गायिका नहीं हूँ, क्योंकि गायन तो बहुत दूर की बात है, उसमें छंद नहीं है, उसमें मुर्की नहीं है, कणका नहीं है, ये सब जो चीज़ें हैं वो दूर की बात है और उसके लिए कुछ आपको बाकायदा पढ़ाई पढ़नी पड़ती है और वो बहुत अनुभव पे चली जाती हैं चीज़ें। तो मैंने जब उसको सुना था तो मैंने उसको एक कविता के तौर पर सुना था, उस कविता को बस हल्का हल्का संगीत मिल गया और वो कविता समझ के ही मैंने सुना, उसको मैंने ये समझ के नहीं सुना कि इसको कोई गायिका गा रही है, बस मैंने ऐसे सुना कि एक कवयित्री है, वो गुनगुना रही है, कविता को गुनगुना रही है, तो इतना समझ के सुना, अच्छा लगा। अगर गायिका बन के सुनूं तो बहुत सी कमियां हैं।
<laughs> ज़रूरत नहीं होती कि हर जगह हमें कोई एकेडमिक्स तो पास करना नहीं है, हम किसी एग्जामिनेशन में तो बैठे नहीं हैं, इसलिए जब भी आप कोई अच्छा काम करना चाहें, कोई भी आर्ट का काम करना चाहें तो उसमें हिचके ना कि कोई हमें कमियां निकालेगा। मन से कीजिए, मन से करोगे तो शायद ऐसी कोई अच्छा रूप भी ले जाएगी। वैसे आपने जो कोशिश की है उसकी अप्रिशिएशन बहुत बड़े लेवल तक भी की हुई है और उससे मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, शायद आपके लिए भी सरप्राइज होगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाले मनोज साहब, जिन्हें कमर्शियल सिनेमा का one of the biggest legend माना जाता है, उन्होंने भी आपकी इस कृति को सुना है और उन्होंने क्या कहा है वो सुनिए।
सोनल जी का गाया हुआ गीत आरी गोरैया सुना मैंने। आरी गोरैया बहुत मीठी आवाज़ है, अच्छी धुन है और बहुत बहुत प्यारे बोल हैं।
तो ये थे मनोज साहब के व्यू आपके इस गीत के बारे में।
Thank you sir.
बड़ी बात है ये हमारे लिए।
क्योंकि आज हमारा चैनल सिर्फ haryana तक सीमित नहीं है, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखा जा रहा है, पूरी दुनिया में उपलब्ध है। बम्बई जैसे शहर में भी केबल चैनल पे भी अपना चैनल चलता है, andy haryana. तो आप जो भी अच्छा काम कर रहे हैं या जो लोग अच्छा काम करना चाहते हैं वो हिस्सा बने इसका, ताकि आपकी अच्छाई को हम पूरे भारत में, पूरे विश्व में फैला सकते हैं और कहीं ना कहीं में एक अच्छे समाज को बनाने में अपना रोल निभा सकते हैं। जिसका जो माध्यम है, जिसका शिक्षा का माध्यम है वो शिक्षा के लिए आए, जिसका गीत संगीत माध्यम है उस गीत संगीत के लिए आए, या किसी में कोई और रचनात्मक अगर गुण है वो उसके लिए भी हमारे पास आ सकता है। हम उसमें भी, उसको भी चैनल में किसी न किसी रूप से जोड़ने को तैयार हैं। इसके सिवा इस गीत से हटके अगर बात करूं, आपने कुछ और भी रचनाएं की हैं?
हाँ, मैंने की है। मैंने कहा ना <laughs> कि मेरा सारा का सारा जो फोकस है कहीं ना कहीं, मैंने कहा मैं पत्रकार रहा हूँ, मेरी अपनी परिस्थितियाँ थी, उस वक्त प्रिंट मीडिया ही बड़ा साधन था, उसी में मैंने काम किया और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया उस लेवल पे नहीं था।
तो कहीं ना कहीं मैं सोनल की आंखों में अपने सपने देखता रहा हूँ, सब कुछ उसी के भीतर मैंने देखा है। तो जो चीज़ें रही हैं अब तक, जितना मेरा क्रिएशन है, चाहे वो जो भी क्रिएशन है, वो सारे के सारा मेरी जब भी कलम चली है तो वो सोनल को ध्यान में रख के चली है कि ये बोलेगी, ये गाएगी, इसका फंक्शन है। तो उस बीच कुछ चीज़ें अच्छी निकली हैं। अभी पीछे आपके चैनल पे भी वो चली वो कविता, और पूरे देश भर में वो गाई गई, पूरे haryana में गाई गई, बहुत ज़्यादा उसको अप्रिशिएट किया जाता है। पत्थर बनी अहिला पर आंसू टपकाने आई हूँ, फीमेल फीटिसाइड पे, कन्या भ्रूण हत्या के ऊपर वो कविता है, वो बहुत ही अच्छी कविता बन पड़ी। उसमें भी मैं कहना चाहूँगा मलिक साहब, कोई छंद नहीं, कोई अलंकार जैसी कोई भाषा नहीं है। और मेरा अपना सिर्फ क्या रहता है, मैं कभी भी, मैं कोई स्थापित, मेरे पास शब्दों का कोई ऐसा नहीं है, मेरे पास कोई विधा नहीं है। मैंने उसमें भी एक मेरा छंद उसमें जब आता है, जो एक अजन्मी बेटी जो है, वो सोनल उसको थोड़ा बता भी देगी आपको इस पे, अगर आप उसे सुनना चाहें तो। एक अजन्मी बेटी जो है वो क्या पुकार करती है, और वो मैंने केवल कुछ और सोच के नहीं लिखा। मुझे लगा कि अगर मेरे घर में सोनल नहीं होती, अगर सोनल पैदा नहीं होती, सोनल नहीं होती तो मेरा घर कैसा होता, और सोनल के बिना क्या ये, ये सब चीज़ें कैसे संभव होती, कैसे वो अपने भाई को कैसे क्या करती, कैसे वो बातें करती। उसके बचपन को कहीं ना कहीं मैंने करीब से देखा और वो, वो छंद बन गया। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सबसे अच्छा छंद है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वो एक अजन्मी बेटी के लिए जो गीत, जो, जो बात है वो बहुत अच्छी है। वो बार-बार वो दिखाई जानी चाहिए, बार-बार वो प्रमोट होनी चाहिए, बार-बार वो चीज़ें गांव गली, गलियों तक और उस माँ-बाप तक वो चीज़ जानी चाहिए जो बेटी को कहीं ना कहीं कमज़ोर मानते हैं और बेटी को अब इस दुनिया में नहीं आने देते।
सुन रहे हैं आप एक पिता के शब्द, उन्होंने किस ढंग से किस भावना को किस ढंग से एक अच्छे शब्दों में देकर पहुंचाया और इस बात को रियलाइज़ किया कि अगर वो बेटी नहीं होती तो क्या होता। तो जो लोग ये गुनाह कर चुके हैं वो भी सुन लें, और जो गुनाह करने की सोच में हैं वो भी सुन लें कि कहीं आप भी ऐसा रिग्रेट करते जाएं। पेरेंटिंग के लिए एक अच्छा एग्जाम्पल है जो अभी दहिया साहब ने बात की। आप अपने बच्चों से पे अपनी सोच थोप सकते हैं, आप अपनी कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि आपके बच्चे ऐसे बने, लेकिन क्या आप खुद कंट्रीब्यूट करते हैं उनको? तो जो काम इन्होंने बताया कि खुद शब्द लिखते रहे हैं अपने बच्चे के लिए, बार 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 इन्होंने वो चीज़ें पोइट्री की है। वो पेशे से पोइट नहीं है, लेकिन उन्होंने सिर्फ कि उनकी बच्ची बोले और वो अपने स्कूल कॉलेज के फंक्शन में जीते, और उसके पीछे कहीं ना कहीं एक अर्जुन को आगे करके कृष्ण बन के ये जो रोल निभाया है, आप भी अपने बच्चों के लिए कैसा रोल निभाइएगा। मुझे लगता है फिर कहीं ना कहीं आपके बच्चों में भी कहीं ना कहीं एक सोनल निकलेगी जो कहीं ना कहीं आपके लिए एक प्राउड का कारण बनेगी। ये बड़ी सीखने की बात है।
सोनल, ये जो एक कविता है जो जिक्र किया जिसका अभी भी, पत्थर बनी अहिल्या, आप इस वक्त भावनाओं में हैं, हम चाहेंगे कि इस बात को, इस पोएम को एक बार अगर आप सुना सकें तो।
पर्टिकुलर वो, वो छंद जो अजन्मी बेटी की बात है, वो, वो छंद अगर मतलब वो, वो, वो छंद सुनेंगे तो आपको अच्छा लगेगा।
अक्सर जब भी मैं उस छंद को गाती हूँ तो मैं खुद बहुत भावुक फील करती हूँ। जब भी मैं गाती हूँ तो वो छंद एक कह सकती हूँ मैं कि वो छंद है मेरी पूजा है। अगर इस कविता से सार निकाला जाए तो वो एक छंद पूरी कविता पर भारी पड़ता है। सुनाती हूँ आपको। मैं भी गीत सुना सकती थी कोयल की बोली में माँ, मैं भी गीत सुना सकती थी कोयल की बोली में माँ, रंगों की पिचकारी लेती फागुन की होली में माँ, गुड़ियों का भी ब्याह रचाती मैं तेरे आंगन में माँ, कोई डराने आता तो छुप जाती मैं दामन में माँ, काम से जब तू थक जाती मैं तेरे पैर दबा देती, नन्हे नन्हे हाथों से माँ काम में हाथ बटा देती, तुतलाती बोली में माँ मैं भी बात बता देती, बच्चों संग भाई लड़ता तो उसको मैं समझा देती, मैं भी सजती तेरे द्वारे मेहंदी कुमकुम रोली में, खुशियों से आंचल भर जाता जब जाती मैं डोली में, जन्म से पहले क्यों मरवाया यही पूछने आई हूँ, पत्थर बनी अहिल्या पर आंसू टपकाने आई हूँ, पत्थर बनी अहिल्या पर आंसू टपकाने आई हूँ।
बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत गहरी बातें लिखी हैं आपने। दहिया साहब, इस गौरैया गीत को एक वीडियो की तरह बनाना या उसको एक संगीत की तरह बनाना, मैं आप दोनों से शेयर करना चाहूँगा कि ये कहीं ना कहीं एक मेरी निजी कोशिश ये थी कि आपको मैं इंस्पायर कर सकूं, क्योंकि आप में वो बात है जो आपके शब्द अगर आएंगे, जैसे अहिल्या वाली पोइट्री में भी हैं, ये समाज को एक कहीं ना कहीं चेतना भी जगा सकते हैं और किसी अच्छाई की तरफ ले जा सकते हैं। आप जैसे ऐसे गुणी व्यक्ति को जिसने भगवान को, जिसको भगवान ने एक विशेष गुण दिया हो, बैकफुट पे नहीं रहना चाहिए। कहीं ना कहीं ये गुनाह है समाज के लिए कि भगवान ने आपको गुण दिया, आप गुण को छुपाए हुए हैं। अगर बच्ची आगे बढ़ गई है तो आप उसका सहयोग कंटिन्यू दीजिए। आपके पास इतना बड़ा वेपन है आगे चलाने के लिए, समाज में बदलाव लाने के लिए। एक आपने ही जिस पे मेहनत तैयारी की है, आप कंटिन्यू लिखते जाइएगा और बार-बार आपके लेखन को, आपके काम को andy haryana मंच प्रदान करता रहेगा। इस वादे के साथ आज ये प्रोग्राम यहीं ख़त्म करते हैं। समय का अभाव है इसलिए तो आपने समय निकाला, इसके लिए धन्यवाद। नमस्कार।
Mhari mati mhare log, mhari mati mhare log.